हलो स्टूडेंट्स वेलकम तो आर चानल सिवल्स टाप हिमाचल सो स्टूडेंट्स आज आपकी थर्ड क्लास है जैसे कि आपका जो CSAT exam आने वाला है 2021 का exam जिसका target लेके हम सब चल रहे हैं तो CSAT exam में one of the subject है reasoning का जैसे कि English, maths या फिर quantitative aptitude and the third subject is reasoning तो आपके CSAT के exam में जो reasoning equations देखे गए हैं सबसे पहले जो मैं topics cover कर रही हूँ आज आपका third lecture है first lecture में मैंने analysis discuss की है second lecture जो हमारा हुआ था उसमें हमने coding decoding का cover up किया था क्योंकि ये कुछ ऐसे chapters है जिसके equation आते ही आते है तो हमारा target है कि सबसे पहले हम उन chapters को cover करें उन topics को cover करें जो definitely आपको CSAT 2021 में मिलेगा तो number series उन में से ही एक important chapter है जो 100% expected है CSAT 2021 में इसलिए आज का session रहेगा on the topic number series तो सबसे पहले मैं आपको हमारे course के बारे में बताना चाहूंगी हमारा जो HPAS का CSAT का course है for 2021 हम आपको आपसे piece 3500 charge करेंगे जिसमें आपके video lectures cover होंगे सारे video lectures जिसमें की reasoning के video lectures होंगे quantitative aptitude के होंगे और English language के होंगे तो ये आपके cover होंगे सारे video lectures जिसकी fees हम आपसे charge कर रहे हैं सरफ 3500 और हमारी जो website है ये है www.civilstaphimachal.com अगर आप हमें contact करना चाहते हैं तो ये number है आप इस number पे हमें contact कर सकते हैं तो चलिए start करते हैं हाँ जी देखिए number series number series में होता क्या है आपको कुछ sequence of number दिया जाता है आपको एक sequence दिया होगा कुछ numbers का तो आपने उस sequence को understand करना है वो sequence में आपका कहीं बार gap understand करना पड़ेगा आपको कहीं बार numbers को खुद को ही understand करना पड़ेगा तो mainly you have to study the whole series ताकि आप किसी blank जो आपको fill in the blank की form में दिया हुआ है कि बताइए यहां पर क्या आएगा ताकि आप उस blank को fill कर सकें कहीं बार आपसे पूछा जाते कि बताइए पूरी series में पूरे sequence में रॉंग number कौन सा है तो that depends कि आपको question में क्या है बट हमें यहां पर जो understand करना है that is we have to understand the sequence तो हमें पहले कुछ numbers की पहचान होनी चाहिए तो यह basic पहचान जो numbers की होती है जैसे कि even number क्या होते है even number वो है जो की 2 से divisible है like 2, 4, 6, 8, 10, 12 यानि हर alternate number आपका even number है next odd numbers क्या होते है हाँ जी odd numbers जो number 2 से divisible नहीं होगा जैसे कि आपका 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 यह सारे के सारे आपके क्या है odd number right next आपका क्या होगा prime number ना prime number और odd number में कहीं बार confusion हो जाती है even भी हो ठीक है so after 2 next prime number होता है 3 then 5 then 7 then 11 then 13 then 17 then 19 ठीक है so यह सारे के सारे आपके क्या है prime numbers next आपके होते है perfect square यानि perfect square कौन से होते हैं वो numbers जिनका square root जो होता है वो एक complete number होता है यह एक तरह से जैसे 1 का square होता है 1 so 1 is a perfect square, 2 का square होता है 4, 3 का square होता है 9, 4 का square है 16, 5 का square है 25, 6 का square है 36, 7 का square है 49 right so यह सारे numbers जो है यह सारे के सारे क्या है perfect square next आपका क्या है perfect cube, perfect cube क्या होता है जैसे कि 1, 1 का cube is 1, 2 का cube is 8, 3 का cube is 27, 4 का cube जो होता है वो 64 होता है 5 का cube जो है वो 125 होता है 6 का cube होता है 216 तो इस तरह से आगे जितने भी numbers जो कि मतलब cube होते हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं perfect cube तो यह basic understanding है about the numbers तो जैसे कि आपके examination में quantitative aptitude भी आना है cubes आने चाहिए ठीक है जो कि ऐसी calculations जो होती है आपकी वो maths में भी आएंगी और reasoning में भी कुछ-कुछ chapters होते हैं जिसमें आपकी थोड़ी सी calculations है तो चलिए start करते हैं तो देखिए मैं कुछ questions आपके साथ discuss करूँगी और उसके बाद हम discuss करेंगे previous year के questions तो यहाँ पर देखिए आपको दिया हुए which number should come in place of question mark in the series given below आपको एक series दी जा रही है और आपको series को understand करना है और उस series में आपको यह देखना है कि इसमें next number क्या होगा यार फिर missing number क्या होगा तो चलिए यहाँ पर अगर आप देखते हैं देखिए series की speed हमेशा हमें क्या देखना है series की speed क्या है वो speed को समझना है तो अगर मैं यहाँ पर देखू 113 के बाद 225 है अगर थोड़ा एक approximate idea हम लें यह 100 में यह 200 में यह 200 में यह 400 में तो हमें एक idea मिल रहा है कि यहाँ पर doubling हो रही है 100 का double is 200 200 का double is 400 है न तो यह doubling हो रही है तो यानि कि हम एक बार double कर ही देते हैं तो जरह 113 into 2 अगर हम करके देखें तो क्या आता है 113 into 2 आता है 226 पर next number हमें क्या given है 225 यानि into 2 करने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा minus 1 now next 225 के बाद आपको 449 दिया हुए तो अगर मैं 225 का double करूँ तो यह आपका क्या बनेगा 450 और 450 से 449 पे आना है तो minus 1 तो हम सीरीज की स्पीड पे अगर ध्यान देंगे तो हमें एक idea लग जाता है कि rule किस तरह का है plus हो रहा है कि multiply हो रहा है तो चलिए अब दो जगा हमें same rule मिला है into 2 minus 1 का तो next rule भी हम यही लगाएंगे into 2 minus 1 तो चलिए 449 into 2 अगर आप करते हैं तो आपका कितना आता है 898 ठीक है तो उसमें minus 1 कर देंगे तो हमारा जो answer है वो कितना आएगा 897 जो की आपको given है third option में चलिए आगे बढ़ते हैं next question हाँ जी यहाँ पे आपको series जो दी हुई है 5, 9, 21, 37, 81 इसको अगर complete हम करना चाहें अब यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो शुरुवात में speed इतनी जादा नहीं है in fact ending तक भी नहीं है पर अगर आप थोड़ा idea लो 5 का doubling because यह जो multiply के साथ minus और multiply के साथ plus यह वाले जो rules होते हैं यह बहुत common होते हैं तो अगर आपका थोड़ा सा भी ध्यान चला जाए ना इस बात पर कि multiply और minus का combination है या multiply और plus का combination है तो हमें फटा-फट से इस rule को check out करना पड़ेगा तो अगर आप यहां देखें यह भी almost doubling है 5 का double 10, 10 के आसपास 9 होता है 9 का double 18, 18 के आसपास 21 होता है 20s का double जो है वो 40s में आता है 37 जो है वो 40s के round है 40s के double जो है वो 80s के round आता है तो यहां भी हमें कुछ doubling का logic लग रहा है तो चलिए देखते हैं 5 में into 2 करके आता है 10 और 10 में minus 1 करके कितना आएगा 9 अब 9 से 21 कैसे आएगा 9 into 2 करके 18 आता है और 18 से 21 पे हमें आना है तो plus 3 अब 21 का into 2 करोगे तो यहां पे हुआ क्या यह देखिए यह minus 1 है और यह plus 3 है तो 1 और 3 आपके क्या होते हैं odd number है ना तो अब यहां पे next देखते है 21 into 2 तो यह आपका बनेगा 42 और 42 से 37 पे आना है तो हम क्या करेंगे minus 5 next आपका 37 से 81 तो इसका भी अगर मैं into 2 करूँ ठीक है तो into 2 करने पे आपका यह कितना आता है 74 और 74 से 81 पे आना है तो हम क्या करेंगे plus 7 so that means rule हमें clear हो चुका है minus 2 तो होना ही होना है oh sorry multiply 2 तो होना ही होना है ठीक है उसके बाद आपका क्या हुआ पहले minus 1 हुआ फिर plus 3 हुआ फिर minus 5 हुआ फिर plus 7 हुआ तो यह जो series चल रही है 1 3 5 7 की यह तो आपके क्या है odd numbers और यह क्या चल रहा है minus और plus का alternate तो चलिए फिर minus और plus का alternate है तो करते हैं इसको तो next हमारा क्या होगा 81 into 2 हमें करना है और उसके बाद हम क्या करेंगे अलग प्लस 7 के बाद minus होगा और 7 के बाद 9 होगा तो हमें यहाँ पर क्या करना है 81 into 2 minus 9 ठीक है तो answer आपका यह कितना आएगा 81 into 2 162 और 162 में अगर आप minus 9 करते हैं तो answer आपका आजाएगा 153 तो आपका answer है 153 चलिए next question हाँ जी इस question में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर हम अगर देखें तो throughout series ही बड़े numbers है ना बस शुरू में एक छोटा सा number आ रहा है तो चलिए gaps ही निकाल के देखते हैं क्योंकि आगे बड़े numbers में अगर gap कम है तो वो तो फिर आपका plus या minus का ही logic बनेगा तो चलिए difference निकालते हैं 33 और 321 में कितने का difference है 288 अगर मैं 465 minus 321 करूं तो difference आएगा 144 next gap आपका कितना आएगा 72 उससे अगला gap जो है वो कितना आएगा 36 तो actually gap आपका घटा जा रहा है अगर आप gaps पे ध्यान दो यह 200 में यह 100 में ठीक है आफ करूं तो कितना होगा 36 तो next अगर मैं 36 का half करूं तो next आपका कितना होगा 18 का gap होगा यानि कि हमें यहां पर क्या करना है और अगर आप series देख रहे है 33 से 321 465 यह नहीं series बढ़ रही है 400 500 है न तो next हमें क्या करना है 573 में हमें प्लस 18 करना है तो answer आपका कितना आजाएगा 591 जो कि आपको given है second option में हां जी next question next question जो है इसमें आपको दिया हुए 12664 राइट तो चलिए इसको करते हैं यहां पर अगर आप देख रहे हो यह भी आपको कुछ half-half ही लग रहा है न 120 है यह 60 है तो अगर मैं इसको half कर दूँ ठीक है तो यह कितना हो जाएगा 63 और 63 से 64 पर आना तो हम क्या करेंगे प्लस 1 अब 64 से 34 अब यह भी अगर मैं half कर लूँ मैं सीरीज थोड़ा से expand करके लिख देती हूँ ताकि आपको confusion ना हो हाँ जी 126 का half किया तो कितना आया 63 और 63 में प्लस 1 किया तो 64 अब 64 का अगर मैं half करूँ तो कितना आएगा 32 और 32 से 34 पर आना तो प्लस 2 अब अगर मैं 34 का half करूँ तो आएगा 17 और 17 से 20 पर आना है तो प्लस 3 20 का अगर मैं half करूँ तो कितना आएगा 10 और 10 से 14 पर आना है तो प्लस 4 तो यानि की half तो हमें करना ही है आगे प्लस 1 प्लस 2 प्लस 3 और प्लस 4 चल रहा है ठीक है तो अब प्लस 4 के बाद ठीक है तो आंसर आपका कितना आजाएगा 12 जो की गिवन है आपको option number 1 में हाँ जी next question हाँ जी 25, 34, 30 चलिए gaps देखते हैं इन में कितने के हैं सबसे पहला gap जो है क्योंकि series की speed बहुत ही normal है भहत speed में नहीं है और बहुत ज़ादा अगर हम देखें कि बहुत ज़ादा slow भी नहीं है तो चलिए gaps देखते हैं 25-34 पिए अगर मुझे आना है तो आप कैसे आएंगे प्लस 9 करके 34-30 पिए आना है तो हम कैसे आएंगे माइनस 4 करके 30 से 39 पे आने तो प्लस 9 39 से 35 पे आने तो माइनस 4 तो अगला आपका क्या हो जाएगा माइनस 4 के बाद प्लस 9 होगा तो 35 में प्लस 9 किया तो कितना आ जाएगा 44 तो आंसर आपका क्या होगा इसका second option clear? चलिए next हाँ जी 16, 8, 12 अब जब इस तरह का question आ रहा है 16 है, 8 है, 12 है, 30 है तो यहाँ पे आपका क्या रहता है कि आपको decimal में एक number आ गया है ना पहले series घटरी है जब भी आपकी series पहले reduce हो फिर same हो या same ना हो और फिर उसके बाद एकदम से बढ़ने लग जाए और ultimately कहीं पर points वाले number आने लग जाएं, decimal वाले number आने लग जाएं तो वहाँ पर mostly आपका क्या होता है, multiply हो रहा है कोई decimal number ठीक है, ऐसे में आपका कोई decimal number जो है वो multiply होगा तो चलिए देखते हैं, 16 से 8 पे आना, तो 16 का half होता है ना half का मतलब 0.5 अब अगर मुझे 8 से 12 पे आना है, तो अगर हम 8 से 12 पे आना चाहें तो आप देख सकते हैं, 8 इंटू 1 करके तो आपका आता है 8 है ना, मुझे क्या चाहिए? 12 तो मुझे extra कितना चाहिए? 4 तो 4 कैसे आएगा? 8 का half होता है 4, यानी 8 इंटू 1.5 अगर आप करो, 8 1s आ 8 और 8 का half कितना हो जाएगा? 4 तो इनको अगर आप add करते हैं, तो कितना आता है आपका? 12 तो इसका मतलब क्या है? कि यहाँ पर आपका next जो है, वो क्या हो रहा है? 1.5 तो यह आपका 0.5 था, यह आपका 1.5 था तो उसे साब से next आपका 2.5 बनता है, तो यह देखो 12 इंटू 2.5 करके 30 आता है तो यह देखिए 12 इंटू 2, कितना होगा? 24 और 12 का 0.5 मतलब हाफ, कितना होगा? 12 और अगर मैं, और सारी, यहाँ पर हम 6 करेंगे 12 इंटू 0.5 मतलब हाफ, कितना होगा? 6 तो अगर मैं इनको आड़ करूं, तो कितना आएगा? 30 तो यह अब रूल हमें समझ आ चुका है, कि पहले आपका इंटू 0.5 हो रहा है फिर आपका इंटू 1.5 हो रहा है, और नेक्स आपका इंटू 2.5 हो रहा है तो उसके बाद, उससे आगे हमें क्या दिया हुए? 30 तो 30 में हम क्या करेंगे? इंटू 3.5 30 इंटू 3.5 तो 30 इंटू 3.5 अगर आप करते हैं, तो सॉल करके आपका जो आंसर है वो आता है 105 अब 105 से मुझे 472.5 पे आना है, तो हम मल्टिप्लाइ करेंगे 4.5 तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? सेकिंड ओप्शन हाँ जी, नेक्स्ट क्वेस्टन आपको यहाँ पे दी हुए है सीरीज, अगर आपका ध्यान जा रहा है हर अल्टनेट नंबर पे, ठीक है? 5, देन डाश, फिर 8, मतलब नंबर कभी बढ़ रहा है, कभी घट रहा है और अगर आप लास्ट में देखो, देखो यहाँ तो ब्लैंक है लास्ट में अगर आप देखना चाहो, तो 7 और 9 को मल्टिप्लाइ करके 63 आता है इधर से यह बड़ा नंबर है, 7 और 8 को मल्टिप्लाइ करके 56 आता है तो यानि यह हो क्या रहा है कि 1st और 3rd नंबर मल्टिप्लाइ करके मिडल नंबर रेडी हो रहा है, तो यहाँ पर आपका क्या होगा, 5 और 8 मल्टिप्लाइ होगा तो 5 इंटो 8 कितना आ जाएगा, 40 तो यह बहुत ही सिंपल क्वेशन था पस आपका ध्यान जाना बहुत जरूरी है इस चीज़ पर कि एक मिडल में एक बड़ा नंबर आ रहा है और एक नंबर के लेफ्ट और राइट में छोटे नंबर्स हैं, चीक है, next question हाँ जी, 11, 16, 26, dash, 86 अगर हम इस सीरीज को करें हाँ जी, यहाँ पर अगर आप gaps निकालते हैं तो gap आपका पहले कितने का है, plus 5 का उसके बाद अगला gap जो है, वो आपका कितने का है, plus 10 का ठीक है, तो अगर हम ध्यान दे कि 5 के बाद 10 का gap है तो next आपका यहाँ पर क्या हो सकते है देखो, यहाँ तो यह 5 के multiples है, तो पहला 5 है, अगला 10 है तो next आपका क्या होगा? 15 यहाँ फिर ऐसा भी हो सकता है, कि यह 5 है 5 का डबल किया 10 आया, 10 का डबल किया 20 आया अब अगर यहाँ पर 15 है, तो यहाँ वाला gap जो है, वाला 5, 10, 15 और next आपका क्या बनेगा? 20 है ना? यहाँ फिर 5 का डबल 10, 10 का डबल 20 और 20 का डबल जो है, वो कितना हो जाएगा? 40 तो अब हमें चेक करना है कि 86 के सीरीज से आएगा अब अगर मैं 26 में 15 आड़ करूँ, ठीक है? तो आपका यह कितना आएगा? 41 है ना? 41 में अगर मैं 20 आड़ करूँ, तो वो आएगा 61, तो 86 तो बननी रहा यानि यह वाला logic गलत है, यह वाला logic हम चेक करते हैं तो 26 में अगर मैं 20 आड़ कर रही हूँ, तो यह आपका कितना आएगा? 46 और 46 में अगर मैं 40 आड़ करूँ, तो कितना आएगा? 86 यानि कि आपका जो आंसर है, वो यहाँ पर क्या होगा? 46 जो कि गिवन है आपको 1st option में, हांची, next question चलिए, यह आपको दी हुए एक series, 198, 194 देखिए, मैं यह जो अलग-लग तरह की questions आपसे discuss कर रही हूँ, उससे में लिए आपको क्या होगा? की idea होगा? कैसा सा rule लगता है? किस तरह से लगता है? या किस तरह से लगाना है? तो हम इसी वज़ा से कुछ questions की discussion कर रहे हैं, previous exam questions discuss करने से पहले और इसकी यह जैसे कि हमने पिछली class में किया था, coding decoding में, कि हमने थोड़े से questions discuss किये थे और उसके बाद आपको याद होगा कि हमने जब previous question किये हम एक एक second में solve कर रहे थे. तो इसी तरह से आज भी होगा कि यह 15 questions जो मैं आपके साथ discuss कर रही हूं, इनकी discussion के बाद जब हम previous paper examination के questions निकालेंगे, solve करेंगे, तो आप realize करेंगे कि आपके सारे questions फड़ा-फट से solve हो रहे हैं, तो यह 15 questions जो मैं आपके लिए लेके आती हूं starting में, वो सिरफ इस purpose से है, कि आप ये 15 questions में सारा chapter पूरा concept जो हैं वो cover कर सकें, तो चलिए ये वाली series देखते है, 198 से 194 कैसे आ रहा है, minus 4, हाँ जी उसके बाद 194 से 185 कैसे आ रहा है, minus 9, 185 ओके सो 9th question, हाँ जी gaps देखते हैं, सबसे पहला gap आपका है, यहाँ पर 198 से 194 कैसे आएगा, minus 4, फिर आपका minus 9, फिर आपका minus 16, तो अगर आप इनको समझें, यह numbers क्या है, यह 2 का square 4, 3 का square है 9, और 4 का square है 16, तो next आपका होगा, minus 25 जो की होता है 5 का square, तो हम 169 में 25 माइनस करेंगे, तो हमारा कितना आ जाएगा, 144, तो यहनि की question, हाँ जी, अब यहाँ पर आपको series दी हुई है, 5, 17, 37, 65, तो चलिए, अगर आप इन numbers को थोड़ा सा ध्यान दे, यह सारे numbers जो है, यह perfect squares के pass वाले numbers हैं, ठीक है, तो जैसे कि यह, देखो, यह 36 प्लस 1, यह 64 प्लस 1, यह 16 प्लस 1, यह 144 प्लस 1, तो अब हम देखते हैं किस तरह से pattern बन रहा है, देखो, 5 क्या होता है, 5 है 4 के सामने, यह नि 2 square प्लस 1, 17 क्या है, आपका, 4 का square 16, प्लस 1, 17, 37 क्या है, 6 का square 36, प्लस 1, 37, 65 क्या है, 8 का square 64, प्लस 1, 65, तो 2, 4, 6, 8 के बाद, नेक्स्ट आपका क्या होगा, 10 का square प्लस 1, यानि की 101, तो आंसर आपका आएगा 101, ठीक है, तो उसे साब से नेक्स्ट आपका यह देखो, 10 के बाद 12 का square 144, और प्लस 1 करके कितना आ गया, 145, तो यह भी एक rule है, मैंने आपको बार बार बोल रही हूं कि squares और cubes के logic बहुत जादा होते हैं number series में, चलिए next question, हाँ जी, यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, gaps निकालेंगे, क्यूंकि series की speed बहुत ही normal है, तो सबसे पहले आपका होगा 20.5, और series बढ़ती जा रही है, increasing order है, तो इसका मतलब हम है add ही करना है, अगला gap आपका होगा 22.5, उससे अगला gap बनेगा आपका 24.5 का, ठीक है, तो 24.5 के बाद, अब आप अगर 138 में 24.5 add करते हैं, तो आपका जो answer है, वो क्या बनता है, 162.5, जो की आपको given है option number third में, चलिए, तो ये तो बहुत normal सा question था, next question. हाँ जी, अब अगर आप ये वाली series देख रहे हैं, यहाँ पे आपको कुछ numbers दियो हैं, जैसे कि 4, 4, 5, 2, 2, 1, तो चलिए gaps ही देखते हैं इनके, चलिए, पहला gap, आपका जो है, वो 224 का है, और बचे यहाँ पे decreasing order है, जिस वज़ा से हमें यहाँ पे minus करना है, अगला gap after 224 आपका होगा 112 का, उससे अगला gap जो है, आपका होगा 56 का, उससे अगला gap आपका बनेगा 28 का, उससे अगला gap आपका बनेगा 14 का, और उससे अगला gap बनेगा 7 का, तो अगर आप इन gaps पे ध्यान दें, यह सारे half हो रहे हैं, जैसे कि 224 के half करते हो तो 112, 112 का half करते तो 56, 56 का half जो होता है 28, तो यहां पे आपका 14, फिर 7, तो चलिए यहां पे अगर आप फिर उसे साब से देखते हैं, यहां पे आपका blank जो है वो क्या आएगा, तो जैसा कि आपने नीचे pattern बनाया ही था, 109 में आपको add करना है क्या 56, तो चलिए add करके आपका जो answer आएगा, कि आपको यहां पे देख सकते हैं न, कि, sorry, add नी, subtract करना है, 109 में हमें 56 को subtract करना है, तो जो हमारा answer आएगा, वो आएगा 53, तो answer है option number 3, ठीक है, चलिए next, हाँ जी, अब आप यहां पे देख सकते हैं, negative में number है, तो ज़र यहां पे हम इसके gaps निकालेंगे, minus 3, 9, 41, 113, dash, और 5, 7, 7, तो चलिए gaps देखते हैं, पहला gap, जो है, आपका यहां पे बनेगा, 12 का, अगला gap बनेगा आपका, 32 का, उससे अगला gap बनेगा, 72 का, अगर आप ध्यान दे, pattern तो कुछ भी नहीं है, 12, 30, में लिए आपका कोई भी sequence नहीं है, पर हर number का second digit है 2, यानि कि हो सकता है, यहां पे gaps of gaps now, तो चलिए इसका gap निकालके देखते हैं, यहां पे आपका जो gap है, वो 20 का आ रहा है, next gap आपका जो है, वो 40 का आ रहा है, तो next जो आपका gap of gap होगा, क्यूंकि यह तो आपका main gap होगा, है ना, यह तो आपका जो है, यह main gap होगा, और उससे आगे अगर हम जाएंगे, तो जो next आपका gap of gap निकलेगा, वो 40 के बाद, इनका तो pattern बन रहा है, 20, 40, next आपका 60 भी हो सकता है, या फिर 80 भी हो सकता है, 80 और 60 में doubt है, अब यह चीज हम कैसे clear करें, आप एक चीज देखो, यह वाला number, यह hundreds में है, यह 500 में है, तो इतना बड़ा number अगर आ रहा है, तो इसका मतलब यहां पे बड़ा number ही add होना चाहिए तो 60 आड़ नी होगा, 80 आड़ होगा, तो 72 में अगर आप 80 आड़ करते हैं, तो बनता है 152, ठीक है, तो 113 में अगर आप 152 आड़ करते हैं, तो बनता है 265, ठीक है, तो अगला gap अगर मुझे निकालना है, तो उसके बाद 80 के बाद आपका next जो होगा, मतलब 20 का double is 40, 40 का double is 80, 80 का double होगा, 160, तो 152 में 160 अगर आप आड़ करते हैं, तो आपका आजाएगा यहाँ पे 312, तो यह आप चेक कर सकते हैं, 265 में अगर आप 312 आड़ करें, तो आंसर आपका 577 ही आएगा, चलिए next question, हाँ जी, आपको यहाँ पे दिया हुए 922, तो यह वाली सीरीज अग है, बहुत ही normal है, बट अगर आप sequence में gaps निकालेंगे, तो कोई pattern नहीं बन रहा, तो फिर अब हम क्या करें, देखो, कहीं बारना आपकी twin series,